नमस्कार, मैं निशांत कुमार, आप देख रहे हैं bihar news network. panchayat के विषय में चर्चा करने के लिए फिर से हम लोग पहुंच चुके हैं panchayat में। panchayat की बात करने, panchayat का विकास स्तर जानने के लिए मुख्य इस वक्त हम मौजूद हैं बिहार की राजधानी पटना जिले के फतुहा प्रखंड के maansinghpur panchayat में। maansinghpur panchayat के मुखिया होते हैं sailash kumar जी। इस वक्त जिनको आप देख रहे हैं स्क्रीन पर हमारे साथ बैठे हुए, इन्हीं का नाम sailash kumar है। maansinghpur panchayat के ये मुखिया हैं। तो आइए रुख करते हैं sailash kumar जी की ओर और जानते हैं इस panchayat के विषय में कि इस panchayat का विकास स्तर है क्या, क्या परेशानी, क्या कठिनाई को इनको सामना करना पड़ रहा है panchayat में विकास के मुद्दों पर। तो आइए रुख करते हैं। पहले तो मुखिया जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल।
धन्यवाद। आप यहाँ maansinghpur panchayat में आप आए हैं, इसके लिए मैं हार्दिक शुभकामना देता हूँ आपको। इसी तरह हर panchayat में जाकर सर्वे कीजिए।
चलिए धन्यवाद। सबसे पहला सवाल, कैसी स्थिति चल रही है आपके panchayat की?
स्थिति तो जीरो पर चल रहा है, क्योंकि हम लोग डेढ़ साल से काम काज कर, छोड़ के बैठे हुए हैं और कोई काम काज, कोई योजना हम लोग को सामने नहीं आ रहा है।
हम्म,
पे समस्या तो आर्थिक समस्या है, जो फंड का समस्या है।
क्या समस्या आ रही है?
हम लोग सब ऑनलाइन जीरो टैग करके रखे हुए हैं, लेकिन सरकार सरकार के द्वारा
फंड नहीं आ रहा है। आपके मुखिया बनने के बाद इस टर्म में, उसके बाद फंड नहीं है आपके पास।
इस टर्म में जो पहले पुराना बचा हुआ फंड था उसी को हम लोग थोड़ा बहुत काम किए हैं।
हम्म,
बाकी हम लोग सारा मुखिया, पूरा बिहार का मुखिया ही कहिए, परेशान है।
हम्म, परेशान है।
जो रोड रोड पर आए हुए हैं, इस पर इसमें panchayat का विकास जीरो है।
हम्म, मुख्य रूप से panchayat का विकास रुका हुआ है, इसकी गलती किसको देना चाहेंगे?
सरकार भले इसका गलती तो बिहार सरकार का है, जो हम लोग को माने किसी कोई किसी भी कोई आधार पर काम करने के लिए बाधित करते हैं।
हम्म, हम्म,
कभी एक नियम लगाते हैं, कभी कुछ नियम लगाते हैं, कभी एक लेटर आता है नहीं है कि दूसरा लेटर फिर पहुंच जाता है ब्लॉक में कि अब इस तरह से काम करना चाहिए। टाइड है, अनटाइड है, या जीरो टैग कराइए। पहले सिस्टम से हम लोग चेक काटते थे, अब उसको उसको भी ऑनलाइन कर दिए हैं टाइड अनटाइड में। ठीक है, उसमें भी हम लोग काम करने के लिए सहमति है, लेकिन हम लोग को डेढ़ साल से सिस्टम बीट में पैसा नहीं आया है।
उसमें भी आपकी सहमति है? हम्म, panchayat का विकास रुका हुआ है,
panchayat का विकास जहाँ था वहीं है, उससे ऊपर नहीं।
ज्यों का त्यों है।
हाँ, इसमें कोई राय नहीं है,
मतलब इस टर्म में जो आप मुखिया बने हैं, panchayat का विकास नहीं हो पाया है।
कुछ नहीं, कुछ नहीं।
हम्म, सरकार की लापरवाही की वजह से।
लोग ज, जन, सरकार की लापरवाही की वजह से हम लोग को जनता के बीच जाते हैं तो बात सुनना पड़ता है। अनेकों तरह के बात लोग बोलते हैं, लेकिन हम तो सीधे बोल देते हैं कि सर हम लोग के पास तो कुछ है नहीं, क्योंकि सौर ऊर्जा लगाना है तो एजेंसी के लगाना है, फिर panchayat भवन, सरकारी panchayat भवन बनाना है जो ठेके के द्वारा, एजेंसी के द्वारा बनाया जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हम लोग को मॉनिटरिंग करने के लिए खाली बिहार सरकार छोड़ दिया है कि आप लोग सरकार।
अच्छा, जिस मुद्दे पे आप जीते थे उस मुद्दे पे खड़े नहीं हो पा रहे हैं।
मुद्दा तो हम लोग का एगो पूरा नहीं हो पा रहा है, क्योंकि सरकार नहीं पूरा होने दे रहा है, क्योंकि सरकार सोचता है कि जो हम कर रहे हैं वो सही है।
हम्म।
हम लोग तो नीचे स्तर का जनप्रतिनिधि हैं, ऊपर स्तर के जनप्रतिनिधि हैं, जो हम लोग को कुचल रहे हैं और कुचलते जा रहे हैं।
मुखिया लोग की बात नहीं सुन रही सरकार। हम्म।
हम लोग धरना प्रदर्शन भी किए, रैली भी किए, उसका भी कोई असर नहीं पड़ा सरकार के द्वारा।
हम्म।
फिर हम लोग जहाँ थे वहाँ पर आ गए।
हर तरह का प्रयास मुखियागण कर रहे हैं, बिहार के मुखिया हर तरह का प्रयास कर रहे हैं, अपने अधिकार के लड़ रहे हैं, फिर भी उनको अपना अधिकार नहीं मिल रहा है।
अधिकार तो मिलने की बात तो जो पहले से थोड़ा अधिकार था वो भी अधिकार में कटौती किया जा रहा है, उसका हनन किया जा रहा है। अधिकार मिलने के सवाल कहाँ है? अधिकार तो सरकार देने के लिए चाह नहीं रहा है, क्योंकि उनको क्या दिमाग में है, क्या बात है, वो तो सरकार बता सकते हैं। अधिकार पहले से भी हम लोग को कटौती कर दिया गया है।
हम्म, ये स्थिति बनी हुई।
प, हाँ, पहले जो हम लोग का अधिकार था उससे में भी कटौती किया कर गया है। जैसे आंगनबाड़ी देखना है, फलना चीज देखना है, बहुत सारा विभाग देखना है, सब विभाग को अलग अलग दे दिए हैं सरकारी सरकार के कर्मचारी के द्वारा।
अच्छा, नल जल की कैसी स्थिति अभी आपके panchayat में?
नल जल की स्थिति तो ठीक है, लेकिन पीएचडी आज तक हम चार महीना हो गया, आज तक हुलकी मारने नहीं आया है।
पीएचडी के अधिकारी बात सुनते कि नहीं सुनते? हम्म।
सरकार कह रहे हैं कि पीएचडी जब नल जल खराब हो जाता है तो हम लोग अपना पॉकेट से पैसा लगा के नल जल बनाते हैं, जिसका सरकार का कोई असर नहीं पड़ रहा है।
हम्म।
लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, अपना भी नल जल भी छोड़ देंगे। अभी तक वर्तमान में स्थिति ठीक है, लेकिन पीएचडी का कोई यहाँ योगदान नहीं है।
योगदान नहीं है। अच्छा, आपको लगता है कि वो मुखिया के अंतर्गत रहना चाहिए नल जल?
जरूर, चूँकि panchayat के अंदर पीएचडी एक दिन बना के जाएगा, मुखिया जो है, जो panchayat में प्रतिदिन 360 दिन रहता है panchayat में, इसके लिए तो वही ना देख देख सकता है भाई कि कहाँ टूटा हुआ है, कहाँ जुटा हुआ है, कौन नल चल रहा है, कौन नल नहीं चल रहा है।
panchayat.
हम लोग तो पीएचडी आएगा, पीएचडी थोड़ा बहुत काम करेगा, वाउचर बनाएगा, ले जाएगा, हम लोग से सिग्नेचर कराएगा कि हाँ इतना हम लोग मेरा काम हुआ है, सिग्नेचर कीजिए, नहीं सिग्नेचर कीजिएगा तो उसमें भी दिक्कत है, प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म। अच्छा, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कितने लोग को लाभ मिला अभी तक?
एक सौ नौ गो को
बस एक सौ नौ को लोग लाभ मिला।
हम्म, हम्म।
हम्म। बात करते हैं शिक्षा और स्वास्थ्य की, कैसी स्थिति है आपके panchayat में?
शिक्षा की स्थिति ठीक है, थोड़ा बहुत जो डगमडोल है उसको हम सुधारने के लिए प्रयास करते हैं, हर स्कूल में जाते हैं।
टीचर टाइम टाइम आते हैं?
हाँ, टीचर करीब करीब टाइम से आ जाते हैं। कोई कोई भी स्कूल में जैसे महिला टीचर है लेट से आती है।
अच्छा, उप स्वास्थ्य केंद्र की स्थिति ठीक है अभी?
हाँ, उप स्वास्थ्य के लिए बंद था पहले, जब हम वर्तमान में मुखिया चुनाव दोबारा जो चुन चुने गए उस स्थिति में जाके ब्लॉक में अति हाँ गए वहाँ फतुहा चिकित्सा पदाधिकारी से संपर्क किए और उसके बाद वहाँ से हम लोग डिपुट कराए।
लोग लाभ उठा रहे हैं panchayat में।
मुख्य रूप से सरकार से आपकी शिकायत है वो है फंड की समस्या,
हाँ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा।
इस panchayat का विकास एकदम नली गली एकदम बेहतर तरीका से खराब हो रहा है, उसका कोई देखने वाला नहीं है।
panchayat का कहीं ना कहीं विकास रुकाव,
लोग चार गो डेली आते हैं कि हमर बना दा मुखिया जी हमर, लेकिन हम विवश हैं, हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं, अधिकार का बाहर।
मुखिया के अधिकार से बाहर है वो। चलिए धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ sailash kumar जी। सारी बात उन्होंने panchayat के विषय में बताई है, क्या कुछ उन्होंने विकास का कार्य किया है और क्या कुछ विकास का कार्य काम करना बाकी रह गया है इस panchayat में। सरकार से नाराजगी जताते हुए बहुत कुछ उन्होंने कहा है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। हम फिर मिलेंगे आपसे एक और panchayat को लेके, एक और panchayat की बात करने के लिए, एक और panchayat का विकास स्तर जानने के लिए मुखिया से देखते रहे हमारे साथ bihar news network. मैं अक्षर निशांत कुमार, पटना।